स्वागत है दोस्तों आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों पिछली दो वीडियो पे आपने बहुत प्यार दिया और आप लोगों की बहुत सारी कॉल आई। मैंने बहुत सारी कॉल अटेंड की, कुछ लोगों को वीडियो कॉल पे भी मैंने समझाया कि कैसे अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, और कुछ लोग ऐसे थे जिनको कुछ पता ही नहीं था, बस उन्होंने नंबर देखा और कॉल कर लिया, जो खुद कुछ करना ही नहीं चाहते थे। तो मैंने उनसे मिनिमम चार्ज लेके उनकी जो भी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व करवा दी। दोस्तों मैं वीडियो कॉल पे कई लोगों के यहाँ देख रहा था कि उनका इंटरनेट भी लगा हुआ है, सब कुछ परफेक्ट है, वाईफाई पे जो आईपी के थ्रू DVR खुलता है क्रोम ब्राउजर में वो भी खुल रहा है, लेकिन हमारा जो DVR है उसका स्टेटस ऑफलाइन ही दिखाता है, ऑनलाइन नहीं होता। तो इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन है आज मैं आप लोगों को वही बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है। मैं आप लोगों को बता दूं, ये प्रॉब्लम आने के तीन कारण हैं। या तो आपकी जो लैन केबल है उसमें कोई वायर मिस है, क्योंकि उसमें आठ वायर होती है, उनमें से अगर एक भी मिस हो जाए तो हमारा जो कनेक्शन है वो लॉस हो जाता है और वहाँ पे स्टेटस ऑनलाइन की जगह ऑफलाइन दिखा देता है। दूसरा जो कारण है ये है कि हम क्या करते हैं, जब भी हमारा वाईफाई हम लगवाते हैं घर पे, उसका एक्सेस हम अपने फ़ोन में रखते हैं, और जो अननोन डिवाइसेज होती हैं, जैसे किसी ने हमारे वाईफाई से अपना फ़ोन कनेक्ट कर लिया, किसी ने अननोन बंदे ने लैपटॉप कनेक्ट कर लिया, तो इस तरह हम उनको ब्लॉक कर देते हैं सेटिंग्स में जाके, जो वाईफाई के राउटर के साथ हमें बेसिक सेटिंग्स मिलती हैं उनमें। तो लोग क्या करते हैं, उनको लगता है कि ये जो DVR है, DVR तो शो नहीं होता, कुछ और होता है, आदित्य ग्रुप के नाम से या और भी दो तीन नाम है, उनमें से कोई शो हो जाता है। तो क्या करते हैं लोग, उसको ब्लॉक कर देते हैं, जिस वजह से उसको इंटरनेट की तार तो लगी हुई है, उसमें सब कुछ कनेक्टेड भी है, लेकिन उसका स्टेटस ऑनलाइन नहीं हो पाता, वो ऑफलाइन ही दिखाता है। और ये सबसे कॉमन प्रॉब्लम है जो कि मैं कई लोगों के साथ वीडियो कॉल पे देख चुका। फिर उन्होंने अपने DVR को अनब्लॉक किया, तब जाके उनका DVR अनब्लॉक हुआ। और तीसरी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि कुछ लोगों के DVR सही में ऑनलाइन नहीं हो रहे और वो परेशान हो चुके हैं उनको ऑनलाइन करते हुए। और मुझे भी कई लोगों ने कॉल की, मेरे पास लगभग जितनी भी कॉल आई है उनमें से सात से आठ कॉल ऐसी थी जिनके DVR online नहीं हो रहे थे, उनका सब कुछ ओके था। वो ये है कि हमारा जो DVR है, जैसे फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है तो DVR का फर्मवेयर भी हमें अपडेट करना पड़ता है। बहुत सारे लोगों का ऑटोमेटिक हो जाता है और कुछ लोगों का जो DVR है उसका फर्मवेयर ऑटोमेटिक अपडेट नहीं हो सकता। उसी के लिए मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आपको क्या करना है। तो सबसे पहले मैं आपको एक टोल फ्री नंबर दे रहा हूँ, यहाँ आप साइड में देख सकते हैं नंबर आ रहा है, आपको इस पर कॉल करनी है। इस पर कॉल करने से पहले आपको अपने पास कुछ चीज़ें रख लेनी है, जैसे कि एक लैपटॉप, उस लैपटॉप में आपको एक एनीडेस्क के नाम से सॉफ्टवेयर आता है, वो इंस्टॉल कर लेना है। आप लोगों को कंट्रोल पैनल में जाके मैं आप लोगों को कुछ सेटिंग दिखाता हूँ, वो कर लेनी है। आपको नेटवर्क में जाना है, व्यू स्टेटस पे जाना है और वाईफाई है आपका या आपने लैन के थ्रू अपने लैपटॉप या पीसी को कनेक्ट कर रखा है, उसमें जाके प्रॉपर्टी में आपको यहाँ से आईपी चेंज कर लेने हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इंटरनेट प्रोटोकॉल फॉर, ये मेरा जो आईपी है ये इसके हिसाब से है। आपको यहाँ पे आपका जो भी वाईफाई की सीरीज है, सीरीज चेक करने के लिए आपको क्या करना है, एक फिंक के नाम से एप्लीकेशन आती है, एंड्रॉयड पे भी मिल जाएगी आपको और आईफोन में भी मिल जाएगी। उसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको उसमें आईपी पता चल जाएगा कि हमारा जो राउटर है वो किस सीरीज में है। उसी सीरीज में आपको अपने लैपटॉप का आईपी कर लेना है और उसके बाद जो मैं आपको टोल फ्री नंबर दिखा रहा हूँ इस पर कॉल कर लेनी है। इस पे कॉल करके क्या होगा, ये कंपनी का ऑफिशियल नंबर है और बहुत सारे लोगों के DVR में ये प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको टीम वीवर पे उनको अपना टीम वीवर या एनी डेस्क जो भी आपने डाउनलोड कर रखा हो, मैं रिकमेंड करूंगा एनी डेस्क, क्योंकि जो cp plus वाले होते हैं, कस्टमर केयर वाले हैं, जो उनके इंजीनियर होते हैं, उनके पास एनी डेस्क होता है और वो अच्छे से एक्सेस भी हो जाता है। तो आप एनी डेस्क ही डाउनलोड करके रखिएगा, उसे आपके लैपटॉप को एनी डेस्क पे ले लेंगे और आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसे देख लेंगे, आपके जो DVR का फर्मवेयर है उसे अपडेट करेंगे और आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी। और अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप उनसे सजेशन ले सकते हैं कि हमें ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, वो आपको ए टू जेड सॉल्यूशन बता देंगे। अगर आपको फ्री में कोई सजेशन चाहिए तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मुझे कॉल करके परेशान करेंगे और मुझसे उल्टे सीधे सवाल पूछेंगे तो आपको बेसिक चार्ज देना पड़ेगा, जो कि टू हंड्रेड रुपीज़ का है ओनली। क्योंकि मैं इतनी कॉल अटेंड करता हूँ, उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खुद कुछ करना ही नहीं चाहते, सारा काम मेरे ऊपर छोड़ देते हैं कि आप ही बताओ कैसे करना है, आप जो बटन दबाओगे हम वही दबा देंगे। और एक कॉमन बात जो मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूँ, मैं आप लोगों के साथ दोबारा फिर शेयर कर देता हूँ कि अपना InstaOn आईडी और अपना पासवर्ड किसी के भी साथ शेयर ना करें, चाहे वो कोई भी है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे अपना पासवर्ड बता देते हैं जो कि गलत है। अपना पासवर्ड किसी के भी साथ शेयर नहीं करना चाहिए, उससे वो आपके कैमरे कभी भी एक्सेस कर सकता है और आपकी प्राइवेसी को डिस्टर्ब कर सकता है। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि सीसीटीवी की नई नई वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहेगी। और दोस्तों अगर आपको फिर भी अपने सीसीटीवी कैमरा में कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमें स्क्रीन पे दिख रहे हुए नंबर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी उसका हम सॉल्यूशन करवा देंगे। धन्यवाद दोस्तों।